आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि एक माध्यम का क्रांतिक कोण जो है 45 डिग्री है, उस माध्यम में प्रकाश का वेग ज्ञात कितना होगा, ठीक है, यह ज्ञात कीजिए। तो हम लोग इसको एक चित्र के माध्यम से समझते हैं, ठीक है। तो चित्र में हमने क्या दिखाया है कि एक सघन माध्यम है, ठीक है, जहाँ से हमारी प्रकाश किरण आ रही है और कहाँ जा रही, वायु में, जो कि एक विरल माध्यम है। क्योंकि दूसरा हमें कोई माध्यम दिया नहीं गया, इसलिए हमने यहाँ वायु माना है, ठीक है। तो क्या होता है कि सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में क्या हो, हमारा अपवर्तन कोण 90 डिग्री होता है, ठीक है, या कहें समकोण होता है। तो ऐसे आपतन कोण को हम लोग क्या कहते हैं, क्रांतिक कोण कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम लोग स्नेल का नियम लगाएं तो स्नेल का नियम क्या होता है, साइन आई बटे साइन आर, ठीक है, साइन आई बटे साइन आर. और प्रकाश कहाँ जा रहा है, एक माध्यम से माध्यम नंबर एक से माध्यम नंबर दो में जा रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हमने क्या बताया है कि जो अपवर्तन कोण है या कहें ये जो आपतन कोण है, यही क्या है, क्रांतिक कोण के बराबर होगा, यानी कि आई की जगह हम लोग सी लिख सकते हैं। और जो अपवर्तन कोण है, ठीक है, जिसे हम आर कहते हैं, वो क्या है, 90 डिग्री है। तो यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, साइन सी, ठीक है, और साइन आर यानी साइन 90, तो साइन 90 की मान कितना होता है, एक होता है, ठीक है, ये मान क्या होता है, एक होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक, एक एंड टू, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास साइन सी का जो मान है वो क्या आ जाएगा, वन एंड टू, यानी कि एक के सापेक्ष दूसरे का अपवर्तनांक, या कहें एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक यहाँ पर लिखा हुआ है। हमसे कह रहा माध्यम में प्रकाश का वेग हमें बताना है, ठीक है। तो माध्यम में प्रकाश का वेग बताना है तो सी का हमें मान यहाँ दिया गया है, ठीक है। तो इस ये जो हमारा लिखा हुआ है इसको हम लोग वेग के पहले पदों में लिख लेते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या लिखेंगे, पहले इसका वेग लिखेंगे, ठीक है, इस माध्यम में वेग लिखेंगे, यानी कि वी वन लिखेंगे, ठीक है, वी वन, ठीक है, फिर वी टू, ठीक है। वी टू क्या है, वायु है, ठीक है। तो वायु मतलब वायु में जो प्रकाश होता है, ठीक है, वायु में जो प्रकाश की चाल होती है उसे हम सी से लिखते हैं, यानी वी टू की जगह हम लोग सी भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से बात करें तो साइन सी जो है हमारा ठीक है, साइन सी, सी का मान कितना दिया हमें, 45 डिग्री दे रखा है सवाल में, ठीक है। तो वी वन ही हमें निकालना था, वी टू क्या है, सी, सी का मान कितना होता है, सी का मान होता है तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ हम लोग लिख देंगे तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। तो वी वन का मान हमारे पास क्या हो जाएगा, साइन पैंतालीस का मान एक बटे रूट दो होता है, गुणे इसका गुणा कर देंगे तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड, यानी कि उस माध्यम में जो प्रकाश का वेग होगा वो हमारे पास आ जाएगा, कितना आ जाएगा, दो दशमलव एक दो गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है, मीटर प्रति सेकेंड। तो ये हमारे प्रश्न का क्या हो गया, उत्तर हो गया। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।